कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकॉन का बटन अवश्य दबा दें।
उमा देवी जी, आज शिक्षा मित्रों को ईको गार्डन में धरना प्रदर्शन करते हुए 177 दिन हो गए हैं और तीन दिनों बाद छः महीने पूरे हो जाएँगे। आज देश दुनिया में दीपावली का त्यौहार मनाया जा रहा है। हर आदमी अपने घरों को सजाए हुए बैठा है और खुशियाँ ही खुशियाँ हैं चारों तरफ। और आप शिक्षा मित्र यहाँ ईको गार्डन में खुले आसमान के नीचे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। कल कैबिनेट बैठक होनी थी लेकिन नहीं हुई। सीएम साहब अयोध्या में थे और वहाँ पर भी फैजाबाद का नाम बदल के अयोध्या कर दिया गया। इलाहाबाद के बाद अब ये दूसरे शहर का नाम बदला गया है। हजारों करोड़ रुपया इस नाम बदलने पे खर्च होगा। एक तरफ सरकार नई नई योजनाएँ लाती जा रही है और शिक्षा मित्रों को पिछले तेरह चौदह महीने से मानदेय तक नहीं दे सकी है। तो इस दिवाली के मौके पर शिक्षा मित्र कितना दुखी है, कितना उदास है, क्या कहना चाहेंगे?
मेरे भैया, शासन की नीति और रणनीति दोनों ज़मीन आसमान का फ़र्क दिखा रही है। नीति जो इन्होंने बनाया वो साफ़ सुथरी नहीं, और रणनीति जो ये खेल रहे हैं वो अच्छी नहीं। पैसा जहाँ इनके नेता मंत्री I S P C S कहते हैं कि कोष नहीं है, खजाने में पैसे नहीं है, और इतने तीन तीन सौ करोड़ रुपया इलाहाबाद को चेंज करने में लगा, अयोध्या को चेंज करने में अब लगेगा, फैजाबाद को चेंज करने में लगेगा, और आगे जितना बदलाव आता जाएगा लगेगा। जिस घर में रोटी खाने के लिए लोगों के पास पैसे ना हो, तेरह महीने से मानदेय देने के नाम पे भी मानदेय इन्होंने नहीं दिया हो त्यौहार के समय। कोई ऐसा शासक नहीं था, कोई ऐसा राजा नहीं था जिसके घर में दीपावली के समय उसकी प्रजा दुखी रही हो। साल भर में किसी न किसी हिसाब से दीपावली के समय खुशियाँ शासक राजा अपने जनता को जरूर देता था। हमारे मुख्यमंत्री जी संत महात्मा होते हुए ऐसे विषम परिस्थितियों में लाके खड़ा कर दिए कि खुद के द्वारा संकल्प पत्र में किए गए वादे, मंच पटल पर दिए गए भाषण, वक्तव्य इनका जो भी है एक भी साफ सुथरा नहीं है, और हाई पावर कमेटी में लिया गया निर्णय जो निर्णायक मोड़ पर दीपावली तक इन्होंने अपने मुख से कहा कि दीपावली तक शिक्षा मित्र परिवार को दीप जलाने का मौका हम दे देंगे।
जी। जी।
आपके सामने इतिहास गवाह है। इन्होंने जो भी बोला आज तक कथनी और करनी इनका जमीन आसमान के फर्क है। जनता बखूबी इनकी समझ रही है। इसीलिए मैं अपना धरना नहीं समाप्त की। मुझे पता था कि ये खाली छलावा कर रहे हैं। मैंने इनसे एक लाइन में कहा था कि सर आप जिस दिन दे देंगे उस दिन बिना कहे मैं अपना धरना समाप्त कर दूंगी, और आप हमारा सम्मान करेंगे तो मैं आपका सम्मान करूंगी।
जी।
ना इन्हें सम्मान लेने का सिस्टम पता है, देना तो बहुत दूर की बात। क्योंकि इन्हें अच्छे से पता है कि सबको फूट डालो राज कर लो। छल कपट से ये हमेशा आगे बढ़ना चाह रहे हैं, क्योंकि ये कहते हैं हमारी गवर्नमेंट सवर्ण की गवर्नमेंट है। सवर्ण की गवर्नमेंट क्या शिक्षा मित्र परिवार में सवर्ण नहीं है? सारे ओबीसी ही भरे हैं क्या? सारे एससी ही भरे हैं क्या? उठा के ये देखे फिफ्टी परसेंट सवर्ण है, आँख से उठा के देख ले।
यदि इनके अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो एक एक का मूल्यांकन करा के देख लें कि कितने सवर्ण हैं जो बैठे हुए हैं इसी तरीके से। और वो सवर्ण में उस अन्नदाता का बेटा बेटी है जो पूरे विश्व को सोने का दाना देता है, जिसके सहारे पूरी दुनिया जीवित रहती है। उनके बच्चे खड़े हैं, उन बच्चों को भी इन्होंने ताक पे रख दिया। और गरीबों की मसीहा ये बनने वाले प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री से लेकर शिक्षा मंत्री सभी उसी लाइन में खड़े हो गए, जिन्होंने एक लाइन में अपने मन की बात, इस भाव में मन की बात रखी कि उनका खुद का स्वार्थ निहित हो। दूसरे का दुख दर्द इन्होंने नहीं बांटा, गरीबी का इन्होंने तमगा जरूर दिखाया, ताज जरूर अपने ऊपर पहना, गरीब माँ का बेटा जरूर ये बने, लेकिन अपने द्वारा दिए गए भाषण, अपने द्वारा दिए गए वादे, अपने संकल्प पत्र को कभी ये दोहरा के देखे नहीं कि उसमें हमने लिखा क्या था, हमने बोला क्या था और हम कर क्या रहे हैं।
जी। जी।
अब रही बात कि जनता जनार्दन कितना इनको आगे बढ़ाती है, थोड़ा समय और बचा है। हर घर में पता हो चुका है कि शिक्षा मित्र परिवार अयोग्य नहीं था, उसके साथ बीजेपी ने अपने राजनीतिक छल कपट पूरे भरपूर तरीके से लागू किए। अब समय जो आ रहा है कि मौत का तांडव रुक नहीं रहा है, मेरे भाई बहन वाकई अपने हिम्मत को हार रहे हैं, तो मैं उनसे गुजारिश करूंगी कि मौत को मत चुनिए, समय अच्छा आएगा, बदलाव जरूर आता है। सूर्योदय के बाद सूर्यास्त भी होता है, सूर्यास्त के बाद सूर्योदय पुनः होता है। तो बीजेपी का सूर्यास्त हो रहा है, आप अच्छे से मान लीजिए, और सूर्यास्त आपका हमारा हो रहा है।
जी, पीएम मोदी आज केदारनाथ में हैं और केदारनाथ बाबा की पूजा पूजा भी उन्होंने की है। ऐसा माना जा रहा है कि <clears throat> जीत के लिए, लोकसभा चुनाव के लिए फिर पीएम मोदी वहां केदारनाथ पहुंचे हैं और इस तरीके से लोकसभा चुनाव की तैयारी हो रही है। आपकी बात को बीच में रोक करके बाबा हरदेव जी अब ईको गार्डन में शिक्षा मित्रों के धरने के बीच में पहुंच चुके हैं, इनसे भी हम बात करेंगे। आप अभी हम लोग पीएम मोदी के दौरे की बात कर रहे थे कि आज लोकसभा चुनाव को देखते हुए वो पहुंचे हैं और संकल्प पत्र शिक्षा मित्रों का जो उन्होंने वादा किया था वो भूल चुके हैं, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये दुनिया का कोई भी ताकत अब लगा के देख ले, ईवीएम केवल हट जाए तो जनता का अगर निस्वार्थ भाव से अगर मन की भाषा पढ़ी जाए ना, तो इनको कोई वोट देने को तैयार नहीं है। मेरे पास इतने सवर्ण भाई बहनों का व्हाट्सअप आया है, फोन आया है, जो कह रहे हैं कि हम आजीवन बीजेपी के रहे, हमारे बाप दादा पूर्वज रहे, लेकिन आज हम जिस दंश को देख रहे हैं कि बीजेपी इस तरह से कट्टरता अपना रही है, ये आने वाले समय में हमारे ही बाल बच्चों को नौकरी दे करके छीन रही है, तो हम आगे इनको कहाँ से वोट देंगे? तो बीजेपी समझे अपना हाल, क्योंकि ईवीएम कितने दिन, एक जनता जिस दिन चाह देगी कि ईवीएम का प्रयोग नहीं होगा तो ये ईवीएम का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। अभी जनता उस पर तैयार नहीं हो पा रही, मन मस्तिष्क से समझ नहीं पा रही है। कहीं ना कहीं इनके छलावे उनको, अभी जैसे हमारे परिवार को इन्होंने छला तो हम लोग तो मौत के मुंह में जाने लगे, तब हम लोग होश में आए कि अरे यार ये तो ऐसा हो गया। तब तक तो हम लोग अपने प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री की बात माना करते थे, लेकिन आज अगर अब हम लोगों को कोई कह दे तो मानने को कोई, मेरा शिक्षा मित्र परिवार, मेरे साथ जुड़ा जितना भी परिवार, कोई मानने को नहीं तैयार है कि मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति पल्लू झाड़ लें कि हमारा इनसे वास्ता नहीं है या इन लोगों के साथ जो शोषण हो रहा है ये हमारा कोई लेना देना नहीं है। तो आप कुर्सी पे बैठे क्यों हैं? कुर्सी त्याग दीजिए। जो इस योग्य राजा होगा, सुशासक होगा, वो आएगा और कुर्सी चलाएगा। उसके पास कोष में पैसे होंगे, वो पिछली गवर्नमेंट ही कैसे चलाती थी? तो आप तो अयोग्य अपने आप को खुद घोषित कर रहे हो, दूसरे को अयोग्य की क्या मोहर लगवा दिए।
जी उमा जी, अगर दिवाली की और शिक्षा मित्रों की बात करें तो शिक्षा मित्रों को इस दिवाली पर दो तोहफे मिलने वाले थे। एक तो हाई पावर कमेटी का गठन था, डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा जी ने आपसे दीपावली के पहले खुशखबरी देने का वादा किया था। दूसरा, तेरह चौदह महीने से रुका हुआ जो मानदेय था, दस हज़ार मानदेय मिलता शिक्षा मित्रों को, वो भी तेरह चौदह महीने से नहीं मिला। और पर ये दिवाली तो फीकी हो गई, ना आपको मानदेय मिला शिक्षा मित्रों को और ना ही समायोजन की या नौकरी को लेकर के कोई मांग पूरी हो सकी।
मेरे भाई, दिवाली फीकी तो दूर छोड़िए, मौत का मातम पसरा हुआ है मेरे पूरे परिवार में। कल अभी एक बहन ने जैसे ही सुना कि कैबिनेट की बैठक नहीं हुई है, वो मौत को चुन ली। हरदोई की बहन मेरी थी, उसकी आप फोटो उठा के देखिए, मासूम उसके छोटे छोटे दो बच्चे, वो किसके सहारे जिएंगे? जिस घर में मौत का तांडव फैल रहा हो और हजार, अब अब तो मैं हजार कहूंगी गिन के, वो अभी दो चार दिन में देखते रहिएगा, तांडव ऐसा उठेगा कि जिसको कोई रोक ही नहीं पाएगा।
जी।
इस तांडव को रोकने के लिए जहां महात्मा जी से मैंने एक बार नहीं एक करोड़ बार विनती कर ली कि परमात्मा से बड़े आज आप कुर्सी पे बैठे हैं, जिस कुर्सी पे आप लेके बैठे हैं, भगवान ने तो जन्म दे दिया, लेकिन आप कर्म के साथी बन रहे हैं। इस कुर्सी पे बैठ के मौत के मुंह में न भेजिए जनता को, जो आपसे रोटी की गुहार लगा रही है ये जनता। तब भी आप एक संत महात्मा होते हुए नहीं समझ पाए उस दर्द को। कहाँ से आप परोपकार की भावना रखेंगे, कहाँ से आप जीवों पर दया करेंगे? आप जिस गोरखनाथ धाम की बात करते हैं, वहां पे जितने भी संत बैठते हैं ना, वो अपने माता पिता दुनिया को छोड़ के बैठते हैं। वो निरंकारी, उनको खाली एक ही लक्ष्य दिखता है, उनके आगे की दुनिया स्वार्थ की नहीं होती है। वो निस्वार्थ भाव से संत महात्मा बनते हैं। आप किस भाव से बन गए? आप तो मुखिया बने उत्तर प्रदेश का। आपने जरा भी नहीं देखा कि आपकी जनता मौत को क्यों चुन रही है। और आप बात पे उस समय कहते थे, जब मैं पहली बार मीटिंग मेरी हुई, बोले मैं त्वरित विकल्प निकालता हूं, तब से लेके आज तक त्वरित का नाम ही त्वरित नहीं आ पाया। क्या बीजेपी का सुशासन चल रहा है? स्वार्थ की नीति चल रही है, आडंबर खाली ऊपर से दिखाने का कुछ और और अंदर से कुछ और। ये चीज तो इन्हीं को समझ में आती है, हमें तो नहीं समझ में आती है कि इनका सुशासन, इनकी नीति कहीं से साफ सुथरी हो। रह गई बात त्योहार पे दीपावली फीकी की, हमने दीपावली ना मेरे भाई पिछले साल मनाया, न इस साल मना रही हूँ। पिछले साल मैं इंतजार कर रही थी उन नेताओं का जो चंगुल में फांसे मेरे भाई बहनों को, उन गद्दारों दलालों का।
आज मैं खुद मैदान में खड़ी हूँ तो आज मैं शासन के क्रियाकलापों से बहुत आहत हूँ। जो शासन जहाँ पे सुहागिन बहनों ने बाल घुटवा दिए, एक सौ एक ब्राह्मण भाइयों ने जने उतार दिया, जहाँ पे आमरण अनशन भूख हड़ताल के क्रिया को करते करते आज छह महीने पूरे हो गए, उसके बाद भी शासन ने अपने मुंह से हाई पावर कमेटी में कहा कि खुशियों का दीपक आपके घर में चलेगा और आपके सामने इतिहास खड़ा है।
जी।
ना कोई दीपक जला, ना कोई खुशियां आई, सब चुप्पी साध लिए। एक चीज जरूर कहूंगी मीडिया बंधुओं आपके माध्यम से कि मैं आर पार की लड़ाई लड़ूंगी। मेरे साथ उत्तर प्रदेश, भारत, पूरा विश्व खड़ा है, जिन्होंने मुझे समर्थन दिया है, उन समर्थकों के साथ मैं इनको एहसास कराऊंगी कि यदि आप हक देना नहीं जानते, लेकिन मैं छीनना जानती हूँ, क्योंकि ये पेट की रोटी का सवाल है, ना कि आडंबर का। आडंबर आप लोगों के पास है और सीख डालिए, आप अपने झूठ के पिटारे को और बढ़िया से सजाइए, लेकिन ये सच का आवाज़ है, इसको आप दबा नहीं सकते हैं।
जी, शिक्षा मित्रों के लिए क्या कहना चाहेंगे दीपावली पर? ये बात करने के बाद फिर हम बाबा जी के पास भी चलते हैं।
मैं एक लाइन कहूंगी अपने भाई बहनों से, आप मौत को बिल्कुल मत चुनिए, खुशियां मिलेंगी, नहीं देंगे छीनने का हक भी हमारा आपका है, छीनेंगे हम आप मिलकर, लेकिन जब आप जिंदा नहीं रहेंगे वो खुशियां किसके काम आएंगी। आप देखिए समर्थन में भी बड़े भाई आए हैं, जबकि आपसे मैं विनती की हूँ, हाथ जोड़ी हूँ, आपका स्नेह था कि तुरंत जैसे ही सुने वो तुरंत चल के आए हैं मेरे पास। क्या आज त्यौहार के दिन भी आप लोग यहाँ हैं? ये अच्छी चीज़ नहीं है प्रशासन की। और बाकी जो उनका स्नेह होगा, आशीर्वाद होगा, आप अपने मुखाग्र बिंदु से खुद ही कहेंगे, आप लोग सुनेंगे। और आप लोगों से विनती करूंगी कि जिस तरह से आप एक अध्यापक थे, उसी गरिमा में रहते हुए आप अनुशासन प्रिय बने रहिएगा, अपने हिम्मत हौसले को कायम रखिएगा और विजयश्री एक दिन हमारे आपके कदम चूमेगी, इसी वादे के साथ अपने वक्तव्य को विराम दूंगी। धन्यवाद।
जी बाबा जी, आप पूरी दुनिया जो है आज अपने अपने घरों में दीपावली का त्यौहार मना रही है और आपको ऐसे में शिक्षा मित्रों की सुध आई जो ईको गार्डन में बैठे हुए हैं, घर से दूर यहाँ ईको गार्डन में खुले आसमान के नीचे हैं बैठे हुए हैं, क्या कहना चाहेंगे बाबा जी?
देखिए, शिक्षा मित्रों की जो मांग है वो बड़ी जायज़ मांग है कि बहुत दिनों से अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं। आशा ये बंधी थी कि दिवाली के पहले इनको तोहफे मिलेंगे, लेकिन तोहफे नहीं मिले।
जी। जी। जी।
और इन लोगों ने जो एक संकल्प लिया कि हम दीपावली नहीं मनाएंगे, और यहाँ जो बहन जी धरने पर बैठी हैं, इन्होंने तो बिल्कुल है कि घर में भी नहीं मनाएंगे, हम यहीं अपना जितने लोग आएंगे वही हमारी दिवाली रहेगी, हमारा जो धरना है यही दिवाली है। तो हम तो ये पता जैसे लगा वैसे हमने कहा मैं खुद दिवाली मनाऊंगा इनके साथ चल के और इनकी मांगों का समर्थन करता हूँ।
जी।
सरकार जल्दी से जल्दी इनकी मांगों पर निर्णय ले और इनको हताशा से मुक्त कराए, बरी कराए।
इनके परिवार जो कि इस त्रासदी को नहीं झेल पा रहे हैं और दिवंगत हो गए हैं, उन दिवंगत आत्मा को मैं परम शांति प्रदान करे भगवान, इसकी कामना करता हूँ। और ये, और एक जैसा कि जो आपकी बहन जी ने भी इच्छा ज़ाहिर की कि मृत्यु का वर्ण नहीं करें, मिलेगा, हौसला बनाए रखें। हौसला बना रहेगा तो प्राप्त होगा, जो वो प्राप्त करना चाहते हैं उनका हक मिलेगा। और हौसला बनाए रहें, मृत्यु का वर्ण न करें, यही एक संदेश मैं आज दीपावली के दिन शिक्षा मित्रों को, शिक्षा बहनों, शिक्षा इस मित्र बहनों को, सबको मैं दीपावली की शुभकामना देता हूँ कि उनका लक्ष्य उन्हें प्राप्त हो।
जी। जी। जी, कदाचित तो ये कार्य सरकार का होना चाहिए था, आप मिठाई लेकर के आए हैं, ऐसा जनरली होता नहीं है कि जो है कोई धरने पे बैठे हुए लोगों की दुख मुसीबत और उसको परेशानी को समझे। तो उमा जी क्या कहना चाहेंगी?
मेरे भैया बड़े भाई आए, मैं उन्हें स्नेहिल भाव से प्रणाम करूँगी, क्योंकि देखिए सुख में तो सब साथी बनते हैं, लेकिन जो दुख में साथी बने वो सच्चा हीरा कोहिनूर होता है।
जी जी। हम्म। जी।
और आ, मैं जैसे ही बड़े भाई को देखी हूँ, मेरे भाव एकदम घर के तरह पलट गए, क्योंकि मैं भी एक आईएएस परिवार की बेटी हूँ। मेरे भी घर में यही स्नेह, यही खुशियाँ, यही सब कुछ है। लेकिन दुर्भाग्य मेरे परिवार का जो सच की लड़ाई लेके मैं मैदान में खड़ी हूँ, तो एकमात्र विनती गुजारिश अपने मुखिया जी से करूँगी, क्योंकि संत और महात्मा है, अभी भी यही लाइन कहूँगी मैं कि आप आज भी मेरी आवाज़ सुन लीजिए, क्योंकि जो बेटी सातवें आसमान तक आपको विजय फतह करके देती है, वही बेटी आज मैदान में खड़ी है। जिस बेटी को आप बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दे करके सुशासन साम्राज्य की बात करते हैं, वही बेटी तो आज मैदान में खड़ी है। उसी बेटी के घर में एक लाख बहत्तर के घर में दीपक नहीं जल रहा है, यही तो आपके राज्य में सुशासन और सुयोग्यता की बात हो रही है। कब आप एहसास करेंगे महात्मा जी? आज भी आशा भरी निगाहों से ये शिक्षा मित्र परिवार आपके तरफ देख रहा है। यदि आप नहीं कर पा रहे, कोई कारण हो, तो आप कृपया करके अपने शासन को बदलाव कर लीजिए, क्योंकि जब आप बदले भाव में आएंगे, ये जनता आपको संत और महात्मा के हृदय से देखेगी, तब भी आपका बहुत सम्मान रहेगा। लेकिन एक शासक के रूप में जो नीति चल रही है उस पर कहीं आपका शासन अच्छा नहीं लग रहा है अब, कि इतना मौत का तांडव देखने के बाद आपकी चुप्पी बहुत कुछ राजनीति को इंगित करती है, उसको मत करिए महात्मा जी। ये जनता आपकी है, जिसने शासन में आपको केंद्र में भी बैठाया और राज्य में भी पूर्ण बहुमत से बैठाया, आज उस जनता का आप तिरस्कार कर रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है।
चौरानवे पंद्रह चौवालीस उन्नीस पच्चीस नौ चार एक पाँच चार चार एक नौ दो पाँच, ये व्हाट्सअप और कॉलिंग दोनों है। तिरानवे पैंतीस पैंतालीस तिरपन पैंतालीस nine three three five four five five three four five, ये ओनली कॉलिंग नंबर है। और सभी का समर्थन भेजे हुए भाई बंधुओं का आभार, मीडिया बंधुओं का स्पेशली आभार, ये लाइव प्रशासनिक बंधुओं का आभार, और जिन भाई बहनों ने पूरे विश्व से मुझे समर्थन दिया है उनका आभार, तहे दिल से धन्यवाद। आएगा गोलू, आजा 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 आजा, आ, आ, आ पकड़ो, पकड़ लो।
हाँ हाँ हाँ
पहले तो हम आपको खिलाएंगे ना ना, अच्छा डायबिटीज है, ठीक है, जितना आप ले लेंगे।
और थोड़ा।
ले भैया,
ले।
लो मड़ी
बड़ी।
उस भैया को।